जातीय जनगणना को लेकर सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार ने हलफनामा दाखिल किया है, जिसे लेकर विपक्ष लगातार हमलावर है। सर, बात करेंगे कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजय लल्लू जी से। सर, केंद्र सरकार ने हलफनामा दाखिल कर दिया है, दुश्वारियाँ बताई हैं जातीय जनगणना को लेकर कि जातीय जनगणना को लेकर तमाम दुश्वारियाँ हैं और बैकवर्ड समाज को लेकर आप लोग मांग भी करते रहे कि जातीय जनगणना हो।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का चेहरा उजागर हुआ है और जो भारतीय जनता पार्टी के नेता लगातार इस बात को कहते नहीं सकते थे कि हम पिछड़ों के अधिकारों की रक्षा की लड़ाई लड़ रहे हैं। कांग्रेस पार्टी ने पिछले दिनों जब यूपीए की सरकार थी तो जाति जनगणना कराई थी और सरकार परिवर्तन होने के बाद उसको भारतीय जनता पार्टी ने सार्वजनिक नहीं किया। उस समय भी हम लोगों ने ये बात बड़ी मजबूती से कहा था कि भारतीय जनता पार्टी पिछड़, पिछड़े दलितों के साथ धोखा करती है। आज जब समूचा देश जाति जनगणना चाहता है और यह संविधान के अंतर्गत जो व्यवस्था है उसके परिप्रेक्ष्य में चाहता है, सरकार भाग क्यों रही है? मैं समझता हूं कि अब पिछड़ों को यह जरूर सोचना चाहिए और आने वाले समय में चुनाव में पिछड़ों को भारतीय जनता पार्टी को सबक जरूर सिखाना चाहिए। और मैं समझता हूं जो चेहरा भारतीय जनता पार्टी का उजागर हुआ है 2022 में संपूर्ण पिछड़ा समाज भारतीय जनता पार्टी को उखाड़कर फेंक देगा।
आप कह रहे हैं UTTAR PRADESH में पिछड़ों का जो है वो मुखालिफ है भारतीय जनता पार्टी, लेकिन प्रदेश अध्यक्ष पिछड़े समाज का उन्होंने बना के रखा है, डिप्टी सीएम पिछड़े समाज का बना के रखा है, तो इन्हीं चेहरों के आधार पर चुनाव लड़ेंगे 2022 में?
मैं समझता हूं चेहरा दिखाना और अधिकार देना दोनों में अंतर है। ये लोग केवल मूर्ति ही तो हैं, जो प्रतिनिधित्व करते हैं, जो लोग विधानसभाओं में लोकसभाओं में हैं और भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में काम कर रहे हैं, क्या यह अपमान नहीं है? किस मुंह से जाएंगे वो अपने समाज के लोगों के बीच में, क्या कहेंगे? जब सत्ता में है, अधिकार दिलाने की बात है, तो ना अधिकार दिला पा रहे हैं, ना उनके लिए कदम चलने का काम कर पा रहे हैं।
देश का हर पिछड़ा वर्ग चाहता है जाति जनगणना हो, कांग्रेस पार्टी चाहती है जाति जनगणना हो, फिर सरकार भाग क्यों रही है? और अब तो स्पष्ट कर दिया कि स्वतंत्र देव सिंह जी या इनके डिप्टी सीएम केशव मौर्य जी या सरीके जितने भी भारतीय जनता पार्टी के भारत सरकार में मंत्री से लेकर UTTAR PRADESH की सरकार में मंत्री हैं, उनका वजूद कुछ नहीं है। यह स्पष्ट हो चुका है कि वो केवल मूर्ति है, प्रतिबिंब है, वो पिछड़ों के अधिकारों की रक्षा नहीं कर सकते। यह स्पष्ट हो चुका है। 2022 में समूचा पिछड़ा समाज भारतीय जनता पार्टी को उखाड़ के फेंक देगा।
संजय निषाद ने आज गठबंधन कर लिया है, ऐलान किया। स्वतंत्र देव सिंह, संजय निषाद और UTTAR PRADESH के जो प्रभारी हैं चुनाव के, उन्होंने गठबंधन का ऐलान कर दिया और कहा कि 2022 में फिर सरकार बनाने जा रहे हैं संजय निषाद के साथ मिलकर।
महंगाई, बेरोजगारी, गन्ना किसान, धान का किसान, गेहूं का किसान, आलू का किसान और जो बेमौसम और मौसम के नाते लोगों के बर्बाद फसल हुए हैं, अन्ना जानवरों से किसान परेशान है। मैं समझता हूं आने वाले दिन में जो बेरोजगारी का दर UTTAR PRADESH में तेजी के साथ बढ़ा है, कोरोना काल के दौरान जो लाखों लोगों ने जान गंवाई है, उद्योग, लघु उद्योग बड़े पैमाने पर जो बंद होते जा रहे हैं, UTTAR PRADESH जो विनाश के रास्ते पर जा रहा है, आने वाले समय में UTTAR PRADESH की जनता 2022 में कांग्रेस को लाने जा रही है और भारतीय जनता पार्टी को उखाड़ कर फेंकने जा रही है।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आप सुन रहे थे कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजय लल्लू को। इन्होंने साफ तौर पर भारतीय जनता पार्टी का जो गठबंधन हुआ है उस पर भी निशाना साधा और साथ ही साथ पिछड़े समाज को लेकर जातीय जनगणना जो हलफनामा दाखिल किया गया है केंद्र सरकार की ओर से, उसको लेकर भी तीखा प्रहार किया है। कैमरामैन नूर के साथ सीमाब नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।